जोहार दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार Johar Exam में स्वागत है। सब लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो शुरू करते आज मैं फिर से आप लोगों के लिए साइकोलॉजी के यूनिट 14 का दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जो कि दोस्तों आप लोग आगामी आने वाले Jharkhand Mahila Supervisor के एग्जामिनेशन में आप लोग यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप लोगों ये जो सीरीज आप लोग लेके आ रहे हैं रोज़, ये सब आप लोग देखना नहीं भूलिएगा। ठीक है, चाहे साइकोलॉजी की बात करते, चाहे होम साइंस की बात करते, चाहे सोशलॉजी की बात करते, चाहे पेपर टू हिंदी की बात करते हैं, सारा आप लोग का सीरीज चल रहा है एमसीक्यू के माध्यम से। तो आप लोग इस सबको रोज़ देखना है सभी कोई को। ठीक है, आप लोगों को एग्जाम में यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है ना, क्योंकि जितने प्रश्न लेके आते हैं ये इम्पोर्टेंट प्रश्न रहते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और अभी तक आप लोग इस चैनल में नहीं होंगे तो बोलेंगे Johar Exam सब्सक्राइब कर लेना है एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि जब इसी प्रकार का वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। ठीक है, तो ठीक है, फिर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, है ना, और अपने दोस्तों के पास पहुंचाइए। चलिए फर्स्ट नंबर प्रश्न है, यांत्रिक मानव मॉडल का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन दिया हुआ है मानव के जैविक घटकों की नकल करना, मानव के व्यवहार को समझना, मानव के भौतिक कार्यों को स्वचालित करना, मानव के मनोवैज्ञानिक पहलुओं का अध्ययन करना। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन, यानी कि मानव के भौतिक कार्यों को स्वचालित करना। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, जैविक मानक किस प्रकार के अध्ययन के लिए उपयोगी होते हैं? मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, जैविक, यांत्रिक। इसका राइट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? तो सी नंबर ऑप्शन, यानी कि जैविक। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, संगठनात्मक मानव का क्या अर्थ है? एक मानव जो जैविक रूप से सुधारित है, बी में दिया हुआ है, देखिए, एक मानव जो यांत्रिक उपकरणों से सुसज्जित है, एक मानव जो संगठनात्मक सिद्धांतों के अनुसार कार्य करता है, एक मानव जो सामाजिक ढांचे में कार्य करता है। तो इसका जो राइट आंसर आप लोग प्रश्न नंबर कितना है? और थ्री, थ्री किसका बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी कि एक मानव जो संगठनात्मक सिद्धांतों के अनुसार कार्य करता है, यानी कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, मानवतावादी मानव के सिद्धांत का मूल तत्व क्या है? स्वचालन, व्यक्तिगत विकास और आत्म साक्षात्कार। सी में दिया हुआ है सामाजिक अनुकूलन, डी में दिया हुआ व्यवहारिक सुधार। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का? व्यक्तिगत विकास और आत्म साक्षात्कार। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हम लोग का, देखिए क्या दिया हुआ नेक्स्ट में, व्यवहार मनो व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन का प्रयोग होता है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, सामाजिक सीखना, अव्यवहारिक संशोधन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑपरेंट कंडीशनिंग, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दिया हुआ है, यांत्रिक मानव मॉडल किस क्षेत्र में सबसे अधिक उपयोगी है? चिकित्सा, मनोविज्ञान, रोबोटिक्स, समाजशास्त्र। इसका राइट आंसर हो जाएगा रोबोटिक्स, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रोबोटिक्स। नेक्स्ट है, जैविक मानक का उपयोग किस प्रकार के शोध में किया जाता है? क्वांटम भौतिकी, मनोवैज्ञानिक विश्लेषण, चिकित्सा और जीवन विज्ञान, जीव विज्ञान, <laughs> भाषा विज्ञान। इसका राइट आंसर हो जाएगा चिकित्सा और जीव विज्ञान, वही हो गया जीवन विज्ञान। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, संगठनात्मक मानव की मुख्य विशेषता क्या होती है? संगठनात्मक मानव की मुख्य विशेषता क्या होती है? एकता और एकत्रीकरण, स्वायत्तता, विभिन्नता और विभाजन, मानवता और सहानुभूति। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा एकता और एकत्रीकरण, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, मानवतावादी दृष्टिकोण किस प्रकार के उपचार में प्रयुक्त होता है? दवाओं पर आधारित, मनोविश्लेषणात्मक, मानवतावादी चिकित्सा, इलेक्ट्रोशॉक। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा आप लोग का मानवतावादी चिकित्सा, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में मॉडलिंग का उपयोग किया जाता है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, सामाजिक सीखना, जैविक प्रतिक्रिया। इसका राइट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? तो सामाजिक सीखना। नेक्स्ट है, यांत्रिक मानव मॉडल का कौन सा लाभ है? मानसिक स्वास्थ्य सुधार, शारीरिक कार्यों में वृद्धि, सामाजिक कौशल विकास, भाषा विकास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? शारीरिक कार्यों में वृद्धि, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, जैविक मानक का अनुसरण करने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता? यांत्रिक मानव, जैव मानव, संगठनात्मक मानव, मानवतावादी। इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का जैव मानव, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है, संगठनात्मक मानव का प्रयोग किस प्रकार के समाज में किया जाता है? विभाजित समाज, संयुक्त समाज, स्वतंत्र समाज, निरंकुश समाज। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? संयुक्त समाज, ठीक है। नेक्स्ट है, मानवतावादी मानव के सिद्धांत में किसका प्रमुख योगदान है? Sigmund Freud, Carl Rogers, B F Skinner, Ivan Pavlov. इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? Carl Rogers. B number option बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में प्रोत्साहन और सजा का उपयोग किया जाता है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, सामाजिक सीखना, व्यवहारिक संशोधन। इसका राइट आंसर हो जाएगा operant conditioning. B number option बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट प्रश्न जानने से पहले दोस्तों देखिए आप लोग बता देना चाह रहे हैं Jharkhand Mahila Supervisor के दोस्तों नोट्स तैयार किया गया है, ठीक है। और सोशलॉजी की बात करते हैं, होम साइंस की बात करते हैं, साइकोलॉजी की बात करते हैं, पेपर टू हिंदी की बात करते हैं और पेपर वन की बात करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए नोट्स की खासियत क्या है कि ये आप लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है। और जो भी आप लोग टॉपिक दिया गया है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा, वही टॉपिक को आप लोग को यहाँ बतलाया गया है, ठीक है। एकदम बारीकियों से दोस्तों गहन अध्ययन करके, बहुत सारे शिक्षकों के विश्लेषण करके निष्कर्ष निकाला गया है, उसके बाद गहन अध्ययन किया गया है, उसके बाद इस नोट्स को तैयार किया गया है, ठीक है। तो निश्चित रूप से दोस्तों आप लोग यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट दोस्तों यहीं से प्रश्न रहेगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं, बस आप लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है। बिना पढ़े हुए कुछ नहीं होने वाला, पढ़िएगा तो ही आप लोग को सिलेक्शन होगा, नहीं पढ़िएगा तो नहीं होगा। जो पढ़ता है उसका सिलेक्शन होता है, जो दौड़ता है उसका मोटापा कम होता है, जो सोता है ज़्यादा उसका पेट निकलता है, तो उसी तरह जो पढ़ेगा उसका नौकरी लगेगा, है ना। और दोस्तों ये नोट्स से आप लोग का रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि फिर से बोल रहे हैं आप लोग प्रश्न यहीं से रहेगा, ठीक है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा किसी भी एग्जामिनेशन को फोड़ना है, सिलेक्शन लेना है, एग्जाम करेक्ट करना है, तो आप लोग को उसके कंटेंट को पढ़ना होगा, है ना। सही कंटेंट को, उसके सिलेबस को बारीकियों से पढ़ना होगा, तब जाके होगा। ये नहीं कि अनपटांग कुछ पढ़ के चल दिए और सोचिएगा सिलेक्शन नहीं हो रहा है। सिलेक्शन कहाँ से होगा? सही चीज़ों को पढ़िएगा तब तो होगा। कि ऐसे ही मुंह उठा के चल दिए, या कुछ भी मार्केट से मंगवा लिए, पढ़ लिए, चल दिए। मार्केट में तो आप लोगों को पता ही होगा बुक किस प्रकार का आता है नहीं आता है। मोटा रहेगा, लगेगा एक हज़ार पेज का है और पता चले कंटेंट के नाम में गोल गोल अंडा, है ना। तो दोस्तों अगर आप लोग का भी सपना है, ड्रीम है, गोल है Jharkhand Mahila Supervisor में जाना, एक सीट पक्का करना, तो दोस्तों ये नोट्स आप लोग के लिए फिर से वो रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। अगर आप लोग का सपना है, ड्रीम है, गोल है, तो आप लोग देखिए और नोट्स को कैसे प्राप्त करना है, तो देखिए नंबर दिया हुआ है eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पर दोस्तों आप लोग पेमेंट करना है, कितना करना है दोस्तों, टू हंड्रेड, ठीक है। एक सब्जेक्ट का प्राइस है दोस्तों टू हंड्रेड, ठीक है। टू हंड्रेड पेमेंट करके दोस्तों आप लोग को इसी नंबर के व्हाट्सएप में आपको स्क्रीनशॉट डाल देना। स्क्रीनशॉट डाल के दोस्तों आप लोग को करना क्या है कि आप लोग बता देना है कि आप लोगों को सोशोलॉजी का चाहिए या फिर होम साइंस का चाहिए या फिर साइकोलॉजी का चाहिए या फिर पेपर टू हिंदी का चाहिए या पेपर वन का चाहिए, ठीक है। जिसका भी चाहिए आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। उसके बाद दो मिनट के अंदर में आप लोग Johar Exam के टीम के द्वारा आप लोग को नोट्स और प्रोवाइड करवा दिया जाएगा व्हाट्सएप में, ठीक है। तो समझ में आ गया कैसे करना है नहीं करना है। Then दोस्तों आप लोग के लिए टेस्ट सीरीज भी, देखिए टेस्ट सीरीज हर किसी भी छात्र को देना जरूरी है जो कि जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हैं, है ना। तो इस हिसाब से हम लोग को, आप लोग को हंड्रेड परसेंट आप लोग को टेस्ट दे के जाना है। टेस्ट दे के नहीं जाइएगा तो आप लोग बहुत सारा गलती कीजिएगा। वो गलती सबसे पहला क्या रहेगा, आप लोग समय टाइम को मैनेज नहीं कर पाइएगा। और दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या हो जाएगा, गलती क्या कीजिएगा, आप लोग को मार्क्स का जो डाउन हो जाए, डाउन हो जाएगा, ठीक है। मार्क्स आप लोग का ज़्यादा नहीं आएगा। ज़्यादा क्यों नहीं आएगा, क्योंकि आप लोग प्रैक्टिस नहीं किए हैं, है ना। आप लोग सिर्फ थ्योरी पढ़ लिए हैं, उसके बाद चल दिए बिना प्रैक्टिस किए हुए, तो ऐसे में नहीं ना होगा। प्रैक्टिस करना हो, किसी भी एग्जामिनेशन को फोड़ना है तो आप लोग प्रैक्टिस करना हो, बिना प्रैक्टिस किए हुए आप लोग नहीं कर पाइएगा, है ना। क्योंकि जो गलती आप एग्जामिनेशन में कीजिएगा वो आप लोग टेस्ट सीरीज में ही गलती कीजिएगा। और देखिए सफलता प्राप्त करने के एक ही कॉन्सेप्ट है, अपने आप के क्या खामियां हैं उसको और देखना, परखना और उसमें इम्प्लीमेंट करना, सुधार करने की आवश्यकता है। ये नहीं कि आप घमंड में हैं कौन क्या कर लेगा ऐसे वैसे this that, वैसे नहीं करना है। गलती अगर कोई बता रहा है तो उसमें आप लोग को सुधारने की आवश्यकता है। ये नहीं कि मुंह चलाने, जबान लड़ाने लगना, लड़ने लगना, वैसे नहीं करना है, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज दीजिएगा, आप लोग पता चलेगा कि मेरा किस सब्जेक्ट में कमज़ोर है। आप लोग तो पढ़ लीजिए, लगेगा हम तो सब जानते हैं, लेकिन जाइए ना एग्जाम में तब पता चलेगा सब जानते हैं क्या जानते हैं, पता चलेगा चा यार ये तो पढ़े थे लेकिन क्वेश्चन में तो आया ही आ, मतलब कौन वाला लगाएंगे कौन वाला होगा। उसके बाद फिर आके बोलिएगा कि सर आप सही बोल रहे थे, प्रैक्टिस करके गए हुए रहते, पढ़ने का तो सारा क्वेश्चन आ गया यहाँ सिलेबस से ही, लेकिन सिर्फ प्रैक्टिस नहीं करके गए थे, यही आप लोग आके बोलिएगा। इसीलिए आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट रहेगा, ठीक है, कि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट हों, जो सीरियस होंगे उनके बात करते हैं, जो सीरियस नहीं होंगे उनका हम बात ही नहीं करते, ठीक है। तो देखिए पेपर वन हो गया, पेपर टू हो गया, पेपर थर्ड हो गया, इन सभी के लिए आप लोग का टेस्ट सीरीज बनाया गया है, ठीक है। और जो कि देखिए नंबर दिया हुआ एट सेवन एट नाइन। और एक आप लोग बता देना चाह रहे हैं, एक सब पेपर का प्राइस है टू हंड्रेड, फर्स्ट पेपर लीजिएगा टू हंड्रेड, सेकेंड पेपर लीजिएगा हिंदी टू हंड्रेड और थर्ड पेपर लीजिएगा टू हंड्रेड। देखिए थर्ड पेपर आप लोगों को तीनों ऑनर्स का मिल जाएगा। सोशलॉजी की बात करते हैं, होम साइंस की बात करते हैं, साइकोलॉजी की बात करते हैं, इन तीनों का मिल जाएगा, ठीक है।
तो आप लोग कैसे करना है, तो देखिए नंबर दिया हुआ है कैसे प्राप्त करना है टेस्ट सीरीज। तो देखिए eight seven eight nine one two five two two nine इस नंबर पे दोस्तों वही सिस्टम है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। देन उसके बाद स्क्रीनशॉट यही नंबर व्हाट्सअप नंबर पे आप लोग स्क्रीनशॉट डाल देना। उसके बाद बोल देना कि सर हमको पेपर वन का टेस्ट सीरीज चाहिए, आ, या फिर आप लोग को चाहिए पेपर टू हिंदी का टेस्ट सीरीज तो बोल दीजिएगा पेपर टू हिंदी का टेस्ट सीरीज चाहिए, या फिर पेपर थर्ड का टेस्ट सीरीज चाहिए, तो जो भी सब्जेक्ट रहेगा जैसे कि सोशोलॉजी हो गया, होम साइंस हो गया, साइकोलॉजी हो गया, इन सभी का चाहिए तो आप लोग उसको बता दीजिएगा। उसके बाद आप लोग को टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। देखिए यांत्रिक मानव मॉडल का किस क्षेत्र में प्रयोग नहीं होता? इंजीनियरिंग, रोबोटिक्स, चिकित्सा, काव्य। इसका राइट आंसर हो जाएगा काव्य। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, जैविक मानक का उपयोग किस प्रकार के अध्ययन में किया जाता है? सामाजिक अध्ययन, भौतिक अध्ययन, जीवन विज्ञान अध्ययन, भाषा विज्ञान अध्ययन। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जीवन विज्ञान अध्ययन। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, संगठनात्मक मानव का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता, सामाजिक सामंजस्य, और सिम दिया हुआ आर्थिक समृद्धि, डिम दिया हुआ है शारीरिक स्वास्थ्य। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सामंजस्य। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, मानवतावादी दृष्टिकोण किस पर जोर देता है? सामाजिक मान्यता पर, व्यक्तिगत विकास पर, आर्थिक लाभ पर या फिर भौतिक सुख पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत विकास पर, है ना। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में प्रतिरूपण और अवलोकन का महत्व है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, सामाजिक सीखना, व्यवहारिक संशोधन। इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सीखना, यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए यांत्रिक मानव मॉडल का कौन सा उदाहरण है? इलेक्ट्रिक सर्किट, रोबोट, जैविक कोशिका, सामाजिक समूह। इसका राइट आंसर हो जाएगा रोबोट। ठीक है, यानी कि बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा रोबोट। नेक्स्ट प्रश्न है, जैविक मानक का पालन करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? यांत्रिक ज्ञान, जैविक ज्ञान, मनोवैज्ञानिक ज्ञान, समाजशास्त्रीय ज्ञान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जैविक ज्ञान, है ना। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, संगठनात्मक मानव का कौन सा पहलू सबसे महत्वपूर्ण होता है? भौतिक कार्य, सामाजिक एकता, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, मानसिक स्वास्थ्य। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग? सामाजिक एकता, यानी कि बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए मानवतावादी मानव के सिद्धांत में किसका महत्व है? आर्थिक लाभ, सामाजिक प्रतिष्ठा, आत्म साक्षात्कार, भौतिक सुख। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आत्म साक्षात्कार। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में परिणाम के महत्व पर जोर दिया जाता है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग और सीम दिया हुआ सामाजिक सीखना, व्यवहारिक संशोधन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 25 का? तो और इसका आएगा operating conditioning, B number option बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, यांत्रिक मानव मॉडल का कौन सा क्षेत्र नहीं है? रोबोटिक्स, कृत्रिम <clears throat> बुद्धिमत्ता, जैविक विज्ञान, समाजशास्त्र। जिसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 26 का? तो जैविक विज्ञान ये नहीं होगा। C number option is the right answer. Next प्रश्न है, जैविक मानक का पालन करने का उद्देश्य क्या होता है? यांत्रिक क्षम दक्षता, मानसिक स्वास्थ्य, शारीरिक स्वास्थ्य, सामाजिक अनुकूलन। इसका राइट आंसर हो जाएगा 27 का शारीरिक स्वास्थ्य। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, ओ भगवान हो, संगठनात्मक मानव का प्रयोग किस प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए किया जाता है? ऑप्शन दिया व्यक्तिगत समस्या, सामाजिक समस्या, आर्थिक समस्या, तकनीकी समस्या। तो इसका जो राइट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? तो सामाजिक समस्या। ठीक है, नेक्स्ट है, मानवतावादी दृष्टिकोण किस प्रकार के व्यक्ति को प्राथमिकता देता है? सामाजिक रूप से सक्रिय, आर्थिक रूप से मजबूत, आत्म साक्षात्कारी, भौतिक रूप से सक्षम। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आत्म साक्षात्कारी। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दिया हुआ है, व्यवहार परिवर्तन के किस प्रतिरूप में व्यवहारिक अनुकरण का महत्व है? क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, सामाजिक सीखना, व्यवहारिक संशोधन। इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सीखना, यानी कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है ना। तो दोस्तों हम लोग आज की क्लास में तीसरी प्रश्न रहने वाला है। ठीक है, तो ये वीडियो आप लोग कैसा लगा और ये जो सेशन चल रहा है, क्लास चल रहा है, आप लोगों को कैसा लग रहा है, हेल्पफुल हो रहा हो, होगा कि नहीं हो रहा है? हो रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताइए, नहीं हो रहा है फिर भी आप लोग कमेंट करके बताइए अपना फीडबैक। जितने भी कैंडिडेट होंगे, जितने भी छात्र होंगे, इस वीडियो को देखते हैं, इस क्लास को देखते हैं, साइकोलॉजी क्लास को, आप लोग सभी लोग कमेंट करना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन आप लोग तो करते नहीं हैं, आप लोग तो बात तो मानते नहीं हैं, है ना।
तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, और तीस में आप लोगों को कितना सही हुआ उसको भी आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सकेगा और सभी लोग ये क्लास को देख सकेगा और एग्जाम में इसका आप लोग फ़ायदा देखने को मिलेगा। और अभी तक आप लोग Johar Exam को सब्सक्राइब नहीं किए तो बोलेंगे Johar Exam को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी इसी प्रकार के वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा, ठीक है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय जोहार।